नमस्कार किसान भाइयों, प्याज एवं लहसुन की फसल को बल्ब नेमाटोड यानी कंद सूत्र कृमि की वजह से काफ़ी नुकसान झेलना पड़ता है। यह बल्ब नेमाटोड प्याज व लहसुन के पौधे में घाव उत्पन्न कर देते हैं या फिर रंध्रों के माध्यम से प्रवेश करते हैं। इसके कारण पौधों में गांठें बन जाती है और पौधे में विकृतियां भी पैदा हो जाती है। यह कवक और जीवाणु जैसे रोगजनकों के लिए भी आक्रमण के लिए भी परिस्थितियां पैदा कर देते हैं। इनके प्रकोप के कारण प्याज एवं लहसुन की वृद्धि अवरुद्ध हो जाती है, कंदों में रंगहीनता आ जाती है और सूजन भी पैदा हो जाती है। आइए अब जानते हैं इस समस्या की प्रबंधन विधि। सूत्रकृमि के बेहतर नियंत्रण के लिए कार्बोफ्यूरॉन तीन परसेंट दानेदार कीटनाशक आठ किलोग्राम प्रति एकड़ मिट्टी में दें। सूत्रकृमि के जैविक नियंत्रण के लिए निमेटोफ्री एक किलोग्राम प्रति एकड़ या नीम खली दो सौ किलोग्राम प्रति एकड़ जमीन से दें। इसके अलावा प्याज एवं लहसुन के जिन कंदों में रोग के लक्षण दिखाई दे रहे हैं उनको बीज के लिए नहीं रखना चाहिए। खेतों और उपकरणों की उचित स्वच्छता बनाए रखना भी आवश्यक है, क्योंकि यह सूत्रकृमि संक्रमित पौधों और अवशेषों में जीवित रहता है और पुनः उत्पन्न हो सकता है। तो कुछ इस प्रकार आप प्याज और लहसुन की फसल में बल्ब नेमाटोड की रोकथाम कर सकते हैं। अगर इस प्रक्रिया में आपको कोई परेशानी पेश आए तो आप ग्रामोफोन ऐप पर लॉगिन कर सकते हैं या फिर हमारे टोल फ्री नंबर पर मिस्ड कॉल कर सकते हैं। धन्यवाद।